Congress party contract employment के खिलाफ नहीं है, पर रक्षा के क्षेत्र में कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयमेंट आधार नहीं बन सकता। आप 4 लोग ले रहे हो और 4 में से सिर्फ एक को रेगुलराइज करा जाएगा और 3 बाहर हो जाएंगे, तो ये क्या है? ये इसके खिलाफ हम बिल्कुल स्पष्ट तरीके से पहले दिन से हमने कहा है कि रक्षा के क्षेत्र में ये परिवर्तन खतरनाक परिवर्तन है, ये नहीं होना चाहिए। ये सुरक्षा कम होगा, सुरक्षा ज़्यादा बढ़ेगा नहीं। कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयमेंट ठीक है, अलग अलग क्षेत्रों में कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयमेंट हो सकता है, पर यहाँ अच्छा, अभी अभी मैंने अभी बयान पढ़ा कुछ दिन पहले कि agniveer जो है वो सरकारी एम्प्लॉयमेंट नहीं माना जाएगा। इसका माने क्या है? सुरक्षा बल सरकारी नौकर होते हैं ना, सिविल वो गवर्नमेंट सर्वेंट होते हैं। और अचानक आपने कह दिया एक लोकसभा के सवाल के जवाब में कि agniveer सरकारी नौकर नहीं माने जाएंगे। कल मुझे व्हाट्सएप पर किसी ने एक मैसेज भेजा, एक स्क्रीनशॉट भेजा, एक agniveer की एप्लीकेशन, उसमें 18% जीएसटी लागू है। इस पर आप कुछ जांच कीजिए। 500 रुपया एप्लीकेशन फी और उस पर 18% जीएसटी। वो agniveer एप्लीकेंट है एग्जाम के लिए, उस पर भी इन्होंने जीएसटी लगाया है।